हेलो स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम activity 2.2 डिस्कस करने वाले हैं। इस एक्टिविटी के अंदर आज हम type of teeth in mouth cavity के बारे में डिस्कशन करेंगे। ये देखिए, आपको ह्यूमन बींग्स की जो माउथ कैविटी है, जिसको हम ओरल कैविटी भी कहते हैं, वो आपको दिखाई गई है। हमारी ओरल कैविटी में दो चीज़ें मेन होती हैं, एक हमारे दांत और दूसरा हमारी टंग। लेकिन आज की इस वीडियो में केवल हम टाइप ऑफ teeth को डिस्कशन करेंगे। तो देखिए, पहले हम टाइप ऑफ teeth देखते हैं। कितने तरह के दांत हमारी माउथ कैविटी में पाए जाते हैं, ये आपको इमेज में दिखाया गया है। देखिए, हमारी माउथ कैविटी में, हमारे मुंह के अंदर चार तरह के दांत पाए जाते हैं। सबसे पहले है इंसीजर, सेकंड नंबर पर है कैनाइन, थर्ड नंबर पर है प्रीमोलर्स और फोर्थ नंबर पर है मोलर्स। ये चारों टाइप के दांत हमारी माउथ कैविटी में पाए जाते हैं। तो चलिए आइए अब हम दांतों को डायग्राम की हेल्प से समझते हैं। एक एक करके इन सभी टाइप्स को हम यहाँ समझने की कोशिश करते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, आप लोगों ने एप्पल तो ज़रूर खाया होगा। जब भी हम एप्पल को अपने दांतों से काटते हैं तो सामने वाले दांतों का यूज करते हैं और इन्हीं सामने वाले दांतों को हम इंसीजर बोलते हैं। ये देखिए, आपको इमेज में एप्पल खाते हुए दिखाया गया है। तो जब भी हम एप्पल खाएंगे तो सामने वाले जो चार दांत हैं उनका यूज करते हैं। एप्पल को काटने के लिए जिन दांतों का यूज किया जाता है उन दांतों की पहली टाइप को इंसीजर बोलते हैं। ये देखिए, ये जो आपको फ्रंट में सेब काटने के लिए जिन दांतों का यूज हम करते हैं उन्हीं दांतों को हम बोलते हैं इंसीजर। अब ये देखिए, मैं बिल्कुल साफ क्लियर बड़ा डायग्राम आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए, ये चार टाइप के दांत जो होते हैं, जो बिल्कुल फ्रंट में होते हैं, इन्हीं को हम बोलते हैं इंसीजर। ठीक है, इन दांतों की टोटल संख्या हमारे माउथ में एट होती है। चार दांत ऊपर वाले जबड़े में होते हैं, मतलब चार दांत लोअर जा में और चार दांत अपर जा में सेट रहते हैं। जब भी हम हंसते हैं या माउथ ओपन करते हैं तो सबसे पहले हमें यही दांत दिखाई देते हैं और इन दांतों का कार्य भोजन को काटने के लिए किया जाता है। मतलब इन दांतों का कार्य भोजन को काटना होता है। जैसे हम एप्पल खा रहे हैं तो एप्पल को खाने के लिए सबसे पहले एप्पल को काटेंगे तो जो टुकड़ा, जो बाइट हम काटते हैं तो जिन दांतों का यूज करते हैं उन्हीं दांतों को हम इंसीजर बोलते हैं।
तो ये आपको मैंने इमेज में दिखा भी रखा है कि इंसीजर वाले जो दांत हैं वो कौन से हैं। बिल्कुल फ्रंट में जो दांत होते हैं वो इंसीजर होते हैं। इनकी संख्या टोटल आठ है, चार ऊपर होते हैं और चार नीचे की तरफ होते हैं। ये देखिए दूसरे डायग्राम में ये जो ब्लू कलर में आपको चार फ्रंट वाले दांत दिखाई दे रहे हैं, ये इंसीजर होते हैं। इन दांतों को हम कटिंग और बाइटिंग teeth भी कह देते हैं। ये देखिए टेबल के अंदर आपको दिखा रखा है कि कटिंग और बाइटिंग teeth जो पहले नंबर पर है, कटिंग और बाइटिंग teeth की संख्या चार ऊपर वाले जबड़े में और चार नीचे वाले जबड़े में होती है। टोटल संख्या इनकी एट होती है। तो ये थी हमारी फर्स्ट टाइप। अब हम सेकंड टाइप के जो दांत होते हैं हमारी माउथ कैविटी में उनको देख लेते हैं। स्टूडेंट्स, हमारे माउथ के अंदर नुकीले दांत भी होते हैं। आपने नुकीले दांत अपनी माउथ कैविटी में ज़रूर महसूस किए होंगे। ये दांत पतले होते हैं और इनकी संख्या हमारे माउथ में टोटल चार होती है। ये देखिए, आपको इस तरह के दांत आपको अपनी माउथ कैविटी में ज़रूर महसूस किए हैं, देखे भी होंगे। ये देखिए, मैं माउथ के अंदर का एक व्यू आपको दिखा रहा हूँ। इंसीजर के बारे में हमने अभी अभी पढ़ा है और इंसीजर के साइड में जो दांत होते हैं उनको हम बोलते हैं कैनाइन। ये देखिए, मैं एक, आपको एक और पिक्चर दिखा रहा हूँ। सामने वाले जो फ्रंट वाले चार दांत हैं उनको छोड़ के आप नुकीले दांत देखिए। ये ये देखिए, नुकीले दांत जो आपको दिख रहे हैं थोड़े से बड़े, ये बड़े इसलिए दिखाए गए हैं ताकि आप आसानी से समझ सकें। तो ये जो नुकीले दांत दिख रहे हैं आपको साइड में, ये इन नुकीले दांतों को ही हम कैनाइन बोलते हैं और ये टोटल हमारे माउथ में चार होते हैं, दो ऊपर की तरफ और दो नीचे की तरफ, मतलब लोअर जा में होते हैं। इन दांतों का यूज भोजन को फाड़ने और चीरने के लिए किया जाता है। ये दांत हमारे माउथ में थोड़े से साइड में होते हैं, जैसा कि आपको पिक्चर में नुकीले दांत थोड़े से साइड में दिखाए गए हैं। मतलब जो फ्रंट में जो दांत है वो तो हमारे इंसीजर हैं, लेकिन फ्रंट वालों के साइड में जो नुकीले दांत थोड़े से बड़े करके दिखाए गए हैं आपको पिक्चर में, वो कैनाइन होते हैं। और इन दांतों से हम भोजन को चीरने और फाड़ने का काम करते हैं, इसीलिए हम इन दांतों को पायरेसिंग एंड टीयरिंग teeth भी कहते हैं। ये देखिए टेबल में पायरेसिंग एंड टीयरिंग teeth जो हैं, दो ऊपर वाले जबड़े में, दो नीचे वाले में, टोटल इनकी संख्या चार दिखाई गई है।
आप लोगों ने गन्ना ज़रूर खाया होगा, शुगर केन का जूस ज़रूर पिया होगा। तो जब भी हम अपने माउथ से गन्ने को चूसते हैं, सक करते हैं, तो उसको छीलने के लिए, चीरने के लिए हम इन्हीं नुकीले दांतों का यूज़ करते हैं। ये देखिए पिक्चर में बच्चा जो है वो गन्ना चूस रहा है, गन्ने को खा रहा है। तो इसके लिए वो चीरने और फाड़ने का काम कैनाइन वाले जो दांत है, जो नुकीले दांत हैं, उन्हीं से किया जाता है। तो ये हमारे दांतों की सेकंड टाइप थी जिसको हम कैनाइन बोलते हैं। अब हम आगे थर्ड टाइप के जो दांत हैं उनको डिस्कस करते हैं। स्टूडेंट्स, आपने अपने माउथ कैविटी में कुछ चौड़े मतलब वाइड teeth भी देखे होंगे। ये देखिए, आपको यहाँ चौड़े दांत दिखाए गए हैं। ये देखिए, आगे वाले जो दांत है वो इतने ज़्यादा चौड़े नहीं होते, मतलब डबल नहीं होते, लेकिन पीछे के जो दांत हैं जो मुंह के थोड़े अंदर की साइड होते हैं वो चौड़े होते हैं। जब हम अपने भोजन को अपने मुंह में डालते हैं तो भोजन को चबाने का काम पीछे वाले जो चौड़े दांत हैं उनसे किया जाता है और इन दांतों का काम भोजन की च्यूइंग करना होता है, मतलब भोजन को चबाना। ये देखिए, फ्रंट वाले दांतों से आगे <clears throat> front वाले दांतों से आगे चौड़े जो दांत दिख रहे हैं आपको अपने मुंह के अंदर, तो उनको बोलते हैं प्रीमोलर। ये हमारे दांतों की थर्ड टाइप होती है। हमारी माउथ कैविटी में जो थर्ड टाइप के दांत हैं उनको प्रीमोलर बोलते हैं। इनसे हम भोजन को चबाते हैं। ये दांत हमारे द्वारा खाए गए भोजन को छोटे-छोटे टुकड़ों में तोड़ देते हैं, ब्रेक कर देते हैं, ताकि भोजन हमारी बॉडी में इजीली डाइजेस्ट हो सके। इनकी संख्या हमारी माउथ कैविटी में टोटल एट होती है। इनमें से चार दांत लोअर जा में और चार दांत अपर जा में होते हैं। इन्हें हम प्रीमोलर teeth भी बोलते हैं। ये देखिए, एक डायग्राम कलर वाइज आपको दिखा रखा है। ये आप इस डायग्राम में देखिए, जो आगे वाले येलो कलर के जो चार दांत हैं हमारे जबड़े के अंदर, उनको बोलते हैं इंसीजर। इसी तरह जो येलो के आगे ब्लू कलर में दिखा रखे हैं जो दो दांत हैं वो कैनाइन है, और जो कैनाइन से आगे रेड कलर में आपको दिखाई दे रहे हैं दांत, चार दांत दिख रहे हैं, चार दांत नीचे की तरफ और चार दांत ऊपर की तरफ होते हैं, इनको हम बोलते हैं प्रीमोलर। तो ये देखिए, आपको कलर वाइज यहाँ पर अलग-अलग टाइप के दांत दिखा रखे हैं।
यहाँ आप इस डायग्राम में जब देखेंगे तो येलो कलर में जो दांत दिख रहे हैं वो इंसीजर हैं, ब्लू कलर में जो दांत दिखाई दे रहे हैं वो कैनाइन हैं और कैनाइन के आगे रेड कलर में जो आपको चौड़े दांत दिख रहे हैं वो वो प्रीमोलर हैं। ये दांतों की थर्ड टाइप होती है। इनसे हम भोजन को चबाने का काम करते हैं। और अब स्टूडेंट्स हम सबसे लास्ट टाइप जो है, जो हमारे दांतों की सबसे लास्ट टाइप है, फोर्थ टाइप है, उसको रीड करते हैं, उसको डिस्कस करते हैं। अब ये देखिए ग्रीन कलर में आपको चौड़े दांत दिखाई गए हैं, उनको बोलते हैं मोलर। इनका कार्य भोजन को बहुत ही अच्छी तरह से ग्राइंड करना होता है। जो भोजन हम चबाते हैं उनको बिल्कुल अच्छी तरह से ग्राइंड करना इन्हीं दांतों का काम होता है। हमारी माउथ कैविटी में जो सबसे लास्ट में अंदर की तरफ जो दांत होते हैं उन्हीं को हम मोलर बोलते हैं। ये सबसे चौड़े दांत होते हैं और इनकी संख्या देखिए, टोटल इनकी संख्या बारह होती है। नीचे नीचे की तरफ छः होते हैं और ऊपर की तरफ भी छः होते हैं। ये देखिए ग्रीन कलर में आपको जो दांत दिख रहे हैं इस डायग्राम में, तीन और तीन छः, टोटल छः दांत आपको ग्रीन कलर में दिखाए गए हैं। तीन लेफ्ट हैंड साइड में, तीन राइट हैंड साइड में, छः हो जाएंगे टोटल। छः नीचे की साइड और फिर छः ऊपर की साइड होते हैं, तो टोटल मोलर की संख्या बारह होती है। ये देखिए हमारी आम भाषा में इनको हम जाड़ भी बोल देते हैं। ये देखिए चौड़े जो दांत आपको दिख रहे हैं ये बिल्कुल लास्ट में होते हैं हमारी माउथ कैविटी में और इनसे भोजन को ग्राइंड किया जाता है। ये देखिए ये मोलर टाइप के दांत हैं, ठीक है। तो इस तरह ह्यूमन बींग्स की माउथ कैविटी में टोटल 32 teeth होते हैं। मतलब जो एक अडल्ट आदमी होता है उसके माउथ कैविटी में टोटल 32 दांत होते हैं और वो 32 दांत किस किस तरह से कहाँ कहाँ एडजस्ट रहते हैं ये मैंने आपको पीछे इमेज में दिखाया भी है और यहाँ भी आपको एक इमेज दिखाई गई है और इसका एक ब्रीफ डिस्क्रिप्शन आपको टेबल में यहाँ दिया गया है कि कौन-कौन से दांतों की संख्या कितनी होती है। आप यहाँ दोबारा से देख सकते हैं। कटिंग और बाइटिंग teeth, मतलब जो सामने वाले दांत हैं, चार ऊपर की तरफ और चार नीचे की तरफ, उनको हम इंसीजर बोलते हैं। उनकी संख्या टोटल आठ होती है। इसी तरह जो नुकीले दांत हैं जिनको हम पायरेसिंग एंड टीयरिंग teeth बोलते हैं, इनकी संख्या दो ऊपर और दो नीचे होती है, टोटल चार होते हैं। इसी तरह जो चबाने के लिए जो दांत हैं वो टोटल बीस होते हैं हमारी माउथ कैविटी में।
ये चार प्लस छः, चार प्लस छः की कैटेगरी में पाए जाते हैं। दो, जो चार हैं वो प्रीमोलर हैं और छः हैं वो मोलर हैं। तो इस तरह इस तरह से टोटल बीस जो दांत हैं वो हमारे च्यूइंग और ग्राइंडिंग के लिए होते हैं। तो ये आप देखिए स्टूडेंट्स, दांत हमारे माउथ में जिस सॉकेट में सेट रहते हैं उन्हें हम गम्स बोलते हैं, जिसको हिंदी में मसूड़े बोला जाता है। मसूड़ों के अंदर जो रेड कलर के मसूड़े जो आपको दांतों के नीचे दिख रहे हैं, उनकी सॉकेट में हमारे दांत बिल्कुल सेट रहते हैं, हिलते नहीं हैं बिल्कुल भी, और इन्हीं को हम गम बोलते हैं। इनको सेफ रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो इसलिए बच्चों हमें अपने दांतों की अच्छे से देखभाल करनी चाहिए, क्योंकि पूरी लाइफ दांतों से हमें बहुत सारे काम करने हैं, बहुत सारा खाना, अच्छा अच्छा खाना है, तो इसलिए हमें डेली ब्रश या दातुन करनी चाहिए। Okay students, bye.